बच्चों, पिछले वीडियो में हमने जाना पाकिस्तान में लोकतंत्र बहाली के बारे में और बांग्लादेश में लोकतंत्र बहाली के बारे में कि किस तरह से वहाँ बार-बार सैनिक शासकों ने तख्ता पलट किया और बाद में लोकतंत्र की स्थापना हुई। और सबसे उजला पहलू हमने जाना था कि वहाँ की जनता लोकतंत्र के लिए कितनी सजग है, कितनी साहसी है। इस भाग में हम लेंगे नेपाल और श्रीलंका में लोकतंत्र के बारे में कि नेपाल और श्रीलंका में लोकतंत्र बहाली कैसे हुई, क्या रहा लोकतंत्र का रूप और किस तरह से लोकतंत्र की स्थापना होती है। चलिए सबसे पहले जान लेते हैं नेपाल के बारे में। तो नेपाल में कई वर्षों तक संवैधानिक राजतंत्र था। राजनीतिक पार्टियां और आम जनता उत्तरदायी शासन की मांग उठाते रहे थे, लेकिन राजा ने सेना की सहायता से अपना राजतंत्र कायम कर रखा था, उस पर अपने राज्य पर नियंत्रण कर रखा था। मजबूत लोकतंत्र समर्थक आंदोलन जब उठ खड़े हुए तब 1990 में लोकतांत्रिक संविधान की मांग राजा ने मान ली, अर्थात राजा ने ये मान लिया कि एक ऐसे संविधान का निर्माण किया जाएगा जो कि लोकतांत्रिक मूल्यों पर आधारित होगा। लोकतांत्रिक सरकारों का कार्यकाल था वो बहुत छोटा और समस्याओं से घिरा हुआ रहा कि जब लोकतांत्रिक सरकारों की स्थापना हुई तो बहुत सारे ऐसे कहें कि हम उस वक्त कठिनाइयाँ आई उन सरकारों को, छोटे-छोटे कार्यकाल सरकारों के रहे और सरकारें अच्छे से काम नहीं कर पा रही थी लोकतांत्रिक सरकारें। साथ ही नेपाल में माओवादी आंदोलन भी उठ रहा था और 1990 तक अनेक हिस्सों में माओवादियों ने अपना प्रभाव जमा लिया था। अब एक त्रिकोणीय संघर्ष शुरू हो गया था माओवादियों के बीच में, राजा की सेना के बीच में और जनता के बीच में, जो कि लोकतंत्र की समर्थक जनता थी, लोकतंत्र की आ, कहें कि लोकतंत्र का चाहती थी, लोकतंत्र को स्थापित करना चाहती थी। तो यहाँ जो ये माओवादी थे ये हटाना चाहते थे राजा को और जो अभिजन समुदाय था जो कि सरकार पर काबिज था उसको। तो ये त्रिकोणीय संघर्ष यहाँ नेपाल में देखने को मिलता है माओवादी, राजा की सेना और लोकतंत्र समर्थकों के बीच में। और 2002 में राजा ने संसद को भंग कर दिया और सरकार गिरा दी, अर्थात फिर से राजतंत्र की स्थापना कर ली। जो बचा खुचा लोकतंत्र था वो भी अब यहाँ समाप्त हो गया था। अब आता कब है लोकतंत्र नेपाल में? अप्रैल 2006 में देशव्यापी लोकतंत्र समर्थक प्रदर्शन हुए और राजा ज्ञानेंद्र ने बाध्य होकर संसद को बहाल किया, जो कि 2002 में जिसको कहें कि सरकार को गिरा दिया गया था, जिस संसद को खत्म कर दिया गया था, अब वापस राजा ज्ञानेंद्र ने उस संसद को बहाल किया था। संविधान लिखने के लिए संविधान सभा का गठन हुआ था। संविधान लिखने के लिए संविधान सभा बनी और इस संविधान सभा के गठन की हम बात करें तो इसमें कुछ व्यक्ति थे वो अलंकारिक अर्थों में राजा का पद रखना चाह रहे थे। वो ये चाह रहे थे कि हमेशा से नेपाल में राजतंत्र रहा है तो अलंकारिक रूप से राजा का पद यहाँ पर रखना चाहिए। वहीं माओवादी थे वो ये चाहते थे कि पूर्णतया मूलगामी आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक परिवर्तन नेपाल में होने चाहिए। तो इस तरह से एक मतभेद था। जिन संगठनों ने मिलकर लोकतंत्र की स्थापना की थी वो सारे संगठन भी किस तरह का लोकतंत्र होना चाहिए, किस तरह की शासन प्रणाली होनी चाहिए, किस तरह का संविधान होना चाहिए, इस बात पर एक मत नहीं थे। 2008 में राजतंत्र को खत्म करने के बाद लोकतांत्रिक गणराज्य बना और इस गणराज्य ने 2015 में यानी कि नेपाल ने अपना नया संविधान भी बना लिया और इस तरह से नेपाल में लोकतंत्र की स्थापना होती है। अब हम चलते हैं श्रीलंका की ओर। तो हमने बात की थी पहले ही कि भारत की तरह श्रीलंका में भी हमेशा से लोकतंत्र रहा है। श्रीलंका में ऐसी कोई सैनिक शासन वाली समस्या देखने को नहीं मिली, तो फिर यहाँ श्रीलंका की बात हम क्यों कर रहे हैं? निसंदेह श्रीलंका में सैनिक शासन नहीं हुआ, जो लोकतांत्रिक सरकारें थी वो हमेशा से श्रीलंका में कार्य कर रही हैं, लेकिन फिर भी श्रीलंका को सामना करना पड़ा जातीय संघर्ष का। क्या था ये जातीय संघर्ष और क्यों सामना करना पड़ा श्रीलंका को? तो जातीय संघर्ष था वो श्रीलंका में रहने वाले दो समुदायों के मध्य था। एक समुदाय श्रीलंका का सिंहली समुदाय जो कि मूल श्रीलंकाई है, और दूसरा जो समुदाय था वो था तमिल समुदाय जो कि भारत से श्रीलंका में जाकर बस गए थे, ये भारतीय मूल के थे। जो श्रीलंका मूल के सिंहली समुदाय थे उनका राजनीति पर दबदबा था और ये तमिल समुदाय को किसी भी प्रकार की रियायत और अधिकार देने के विरोध में थे। इनका मानना था कि श्रीलंका केवल सिंहलियों को है, सिंहलियों का है और सिंहलियों के लिए ही है, और इसीलिए इस उपेक्षा भरे बर्ताव से, अधिकार विहीन आचरण से और तमिलों ने, जो तमिल समुदाय था वो उग्र हुआ, उसमें कहें कि एक गुस्सा उठा और जातीय संघर्ष की शुरुआत श्रीलंका में हो गई। तो क्या रहा इस जातीय संघर्ष का रूप, किस तरह से रहे इसके परिणाम और कैसे इस जातीय संघर्ष से निपटा श्रीलंका ने, चलिए देखते हैं। तो देखिए, राजनीति पर सिंहली समुदाय का दबदबा था। ये लोग भारत छोड़कर श्रीलंका आ बसी तमिल आबादी के खिलाफ थे। सिंहली लोगों का मानना था कि श्रीलंका में तमिलों के साथ कोई रियायत नहीं बरती जानी चाहिए क्योंकि श्रीलंका सिर्फ सिंहली लोगों का है। तो इस तरह के आचरण से, इस उपेक्षा भरे बर्ताव से उग्र तमिल राष्ट्रवाद की आवाज़ बुलंद हुई और उन्नीस सौ तिरासी के बाद उग्र तमिल संगठन लिट्टे का श्रीलंकाई सेना के साथ सशस्त्र संघर्ष प्रारंभ हो गया। कि उन्नीस सौ तिरासी में जो तमिल संगठन बना था लिट्टे, इसका सशस्त्र संघर्ष हुआ किसके साथ? श्रीलंकाई सेना के साथ। तमिलों के लिए इन्होंने अलग राष्ट्र की मांग की और श्रीलंका के उत्तर पूर्वी हिस्से तक इसका लिट्टे का नियंत्रण हो गया। मतलब कि श्रीलंका के एक हिस्से को इस लिट्टे ने अपने नियंत्रण में ले लिया और अपने लिए अब ये अलग राष्ट्र की मांग कर रहे थे। श्रीलंका की समस्या भारत से कैसे संबंधित है, भारत से इसका कैसे जुड़ाव है? भारत से जुड़ाव तो होना ही था क्योंकि जो जातीय संघर्ष था उसमें एक समुदाय भारतीय समुदाय था, वो भारत से गए हुए तमिल समुदाय थे। तो अब जो भारत में रहने वाला तमिल समुदाय था उसने भारत सरकार पर दबाव बनाया कि वहाँ जो तमिलों के साथ हो रहा है, अन्याय का व्यवहार हो रहा है, अन्याय का आचरण हो रहा है, उसमें भारत सरकार दखल दे और वहाँ जो तमिल समुदाय है उसको न्याय दिलाए, उसको अपने अधिकार दिलाए।
देखते हैं, श्रीलंका की समस्या भारतवंशी लोगों से जुड़ी है। भारत की तमिल जनता का भारतीय सरकार पर दबाव था कि श्रीलंकाई तमिलों के हित की रक्षा करें। भारत सरकार और श्रीलंका सरकार में समझौता होता है। श्रीलंका और सरकार और तमिलों के बीच रिश्ते सामान्य करने के लिए भारतीय सेना को भेजा गया। भारतीय सेना लिट्टे के साथ संघर्ष में फंस गई और भारतीय सेना की वहां पर उपस्थिति किसी को भी रास नहीं आई। श्रीलंकाई जनता ने समझा कि भारत श्रीलंका के अंदरूनी मामलों में दखल अंदाजी कर रहा है, इसलिए उन्नीस सौ नवासी में भारत ने अपनी शांति सेना को बिना लक्ष्य हासिल किए ही वापस बुला लिया था। भारत ने अपनी शांति सेना भेजी थी, लेकिन ये शांति सेना असफल होकर वापस आ गई। एक उजला पक्ष यहाँ हम देखें तो 2009 में लिट्टे को समाप्त कर श्रीलंका में सशस्त्र संघर्ष समाप्त हो गया है और संघर्षों की चपेट में होने के बाद भी श्रीलंका ने अच्छी आर्थिक वृद्धि की है और विकास के उच्च स्तर को हासिल किया है। जनसंख्या वृद्धि दर पर सफलतापूर्वक नियंत्रण करने वाले विकासशील देशों में श्रीलंका प्रथम है और दक्षिणी एशिया के राष्ट्रों में सबसे पहले श्रीलंका ने ही अपनी अर्थव्यवस्था का उदारीकरण किया था। अंदरूनी संघर्षों के झंझावतों के बावजूद भी श्रीलंका में लोकतांत्रिक राज व्यवस्था कायम रही, अर्थात ये जातीय संघर्ष हुए, लिट्टे के साथ श्रीलंका को संघर्ष करना पड़ा, वहाँ की सरकार को संघर्ष करना पड़ा, लेकिन फिर भी उजला पहलू ये है कि लोकतांत्रिक राज व्यवस्था हमेशा श्रीलंका में कायम रही। लोकतंत्र को, लोकतंत्रात्मक शासन प्रणाली को वहाँ उपेक्षित नहीं किया गया, पीछे नहीं रखा गया और श्रीलंका ने इस जातीय संघर्ष से भी अब निजात पाली और दक्षिणी एशिया में उदारीकरण करने वाला, जनसंख्या वृद्धि पर नियंत्रण करने वाला श्रीलंका एक कहें कि आगामी पंक्ति का एक राष्ट्र बनकर उभरा। तो जाना हमने नेपाल में लोकतंत्र के संघर्ष के बारे में और श्रीलंका में जातीय संघर्ष के बारे में कि किस तरह से नेपाल में लोकतंत्र की बहाली होती है। जो राजतंत्र वहाँ पर था उस राजतंत्र को समाप्त करके माओवादी आंदोलन वहाँ पर था या फिर आम जनता का आंदोलन था, इन सब ने मिलकर किस तरह से वहाँ परिस्थितियों का निर्माण किया, लोकतंत्र की स्थापना हुई, संविधान बना और संविधान में सहमति ना बन पाई, फिर संविधान बना। 2015 में नेपाल का नया संविधान बनकर तैयार हो गया। चलिए लेते हैं प्रश्न, नेपाल लोकतांत्रिक गणराज्य कब बना? नेपाल लोकतंत्रात्मक लोकतंत्रात्मक या लोकतांत्रिक गणराज्य कब बना? बहुत आसानी से आप इसका आंसर कर सकते हैं। नेपाल को लोकतांत्रिक गणराज्य कब बना। साथ ही आपको ये भी लिखना है कि जो नवीनतम संविधान है नेपाल का वो कब बना। और इसके साथ ही आप थोड़ी सी जानकारी और जुटा सकते हैं कि वर्तमान में नेपाल में राजनीतिक घटनाक्रम क्या चल रहे हैं, जो वहाँ ये माओवादी हैं उनका क्या वहाँ पर एक तरह से राजनीति में और हस्तक्षेप चल रहा है या फिर राजनीति में उनकी क्या भूमिका है।
अगला प्रश्न, श्रीलंका को किस प्रकार के जातीय संघर्ष का सामना करना पड़ा, वर्णन कीजिए। तो श्रीलंका के सिंहली और तमिल समुदाय के जातीय संघर्ष के बारे में आपको विस्तार से लिखना है और भारत की इसमें क्या भूमिका रही, भारत का पक्ष कैसा रहा और भारत के इस कदम की क्या आलोचना हुई, क्या उसकी अच्छी बातें थी, इस बारे में भी आपको विस्तार से लिखना है और एक मौलिक लेख आपको इस पर तैयार करना है। धन्यवाद।